हे गाइस, आज हम पढ़ेंगे thehindueditorial से कुछ वोकैब्स जो कि आपके जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हैं, BankSSC, UPSC, state banks, इन सब के लिए बहुत जरूरी है। It is nothing just a 5 minute quick revision, you must take 5 minutes. Okay, so let's begin with the word buoyant. Buoyant, buoyant word आया है बॉय से, B U O Y. Buoy आप लोग कई बार सुन चुके होंगे, रिपीटेड वर्ड होगा, जिसका मतलब होता है कि तैरना, यानी कि एक फ्लोटिंग के फ्लोट करना, तैरना। अब कोई सामान है जो बहुत ज़्यादा हल्का होता है, वो तैरता है, तो वो क्या अपने आप में एक बहुत ही ज़्यादा हल्का है, यानी कि हल-, हल्का महसूस कर रहा है, यानी कि बहुत खुश है अंदर से, कोई टेंशन नहीं है। तो बस वही से ये वर्ड उठा के रखा गया है बॉयंट। बॉयंट का मतलब होता है प्रसन्न चित्र, यानी कि बहुत ज्यादा खुशी, अपार खुशी। ओके, हैप्पी एंड कॉन्फिडेंट। तो इसके सिनोनिम्स हैं cheerful, light hearted, care free, bright and zestful. Okay, cheerful and bright ये सब आप जानते होंगे, but light hearted, care free and zestful ये आपके लिए कुछ न्यू होगा। ओके, नेक्स्ट ब्रू। ब्रू की हिंदी मीनिंग होती है निर्माणाधीन होना, यानी कि किसी भी चीज का प्रोसेस चलते रहना, सिंपल सा है, किसी भी चीज का बनाना। ओके, कुछ भी निर्माण होना उसे बोलते हैं ब्रू। स्पेशली जो ब्रू वर्ड है वो जितने भी अल्कोहलिक प्रोडक्ट होते हैं उनके लिए यूज किया जाता है। ओके, जो उन्हें बनाने के लिए ब्रू हम बोलते हैं कि इनकी ब्रीविंग, आपने सुना होगा ना, ब्रीविंग कराई जाती है राइस की या कई सारी चीज़ों की, ग्रेप्स जूस की ब्रीविंग कराई जाती है, तब जाके इतने टाइम बाद अल्कोहल बनता है। तो बस वही है, ब्रीविंग एक प्रोसेस है, यानी कि ब्रू का मतलब होता है बनाना, किसी भी चीज़ को प्रिपेयर करना, तैयार करना। ओके, इसके सिनोनिम्स हो गए ferment, make, infuse, stew and mash, ये इसके सिनोनिम्स है। नेक्स्ट फ्लेजलिंग। फ्लेजलिंग की हिंदी मीनिंग होती है अनुभवहीन मनुष्य, यानी कि कोई भी ऐसा इंसान जिसको किसी भी फील्ड के बारे में नॉलेज ना हो। स्पेशली अगर आपके ग्रुप में, अ, किसी भी टॉपिक से रिलेटेड बात हो रहा है और उनमें उसमें से एक पर्सन क्या है, फ्लेजिंग पर्सन है, यानी कि उस पर्सन को आपके बारे, आप लोग किस बारे में बात कर रहे हो उस टॉपिक के बारे में थोड़ा सा भी नॉलेज नहीं है। ओके, तो उसे बोलते हैं फ्लीजिंग पर्सन, यानी कि एकदम अनुभवहीन है। अब जैसे आप लोग पीओ की तैयारी कर रहे हो तो आपको पीओ के बारे में अच्छे से प-, पता होगा, लेकिन अगर कोई एसएससी की तैयारी कर रहा है तो उसे एसएससी के अबाउट काफी अच्छे से पता होगा। ओके, तो यही है फ्लीजिंग, अनुभवहीन मनुष्य। अ पर्सन, एन ऑर्गेनाइजेशन और a system that is new and without experience, यानी कि कोई भी पर्सन जिसके लिए जो ऑर्गेनाइजेशन होता है या कोई सिस्टम होता है उसके लिए एकदम नया हो, ठीक है, बिना किसी एक्सपीरियंस के, तो वो क्या है, फ्लेजिंग है। इसके सिनोनिम्स हो गए suckling, emergent, incipient and infant. Okay, ये सब इसके सिनोनिम्स हैं।
इन्फेंट बेबी को भी कहते हैं। जो छोटा बच्चा होता है ना, बॉर्न बेबी अगर आप बात करो तो बॉर्न बेबी जब कुछ दिनों का हो जाता है तो उसे इन्फेंट कहते हैं। ओके, छोटा बच्चा। तो इन्फेंट यानी क्या, शुरुआत होता है, उस टाइम उस बच्चे को किसी के बारे में नॉलेज नहीं होता, हर चीज के बारे में बस वो क्या है, एक अनुभवहीन है, फ्लेजिंग, फ्लेजलिंग चाइल्ड है। ओके, समझ में आ गया। तो यहाँ से भी इन्फेंट उठा के रखा गया है। जैसे आपने एक सुना होगा इडियम कि I was not born yesterday, मतलब मैं दूध पीता बच्चा नहीं हूँ। तो I was not born yesterday, कली का क्यों पैदा हुआ, ऐसे क्यों बताया गया है, क्योंकि अभी वो जब पैदा ही हुआ तो उसके, उसे उस बारे में कुछ नॉलेज नहीं है, तो इसीलिए इन्फेंट भी बोला गया है यहाँ पे। ओके, नेक्स्ट है परपीट्रेट। अब आपने परपीट्रेटर कई बार सुना है, परपीट्रेटर कई बार रिपीटेड वर्ड है, बस वहीं से ये आया है परपीट्रेट। परपीट्रेटर का मतलब होता है दोषी, यानी कि क्रिमिनल को, क्रिमिनल को बोलते हैं परपीट्रेटर, लेकिन जो वो क्राइम करता है ना उसे बोलते हैं परपीट्रेट। सिंपल सा है, परपीट्रेट मतलब होता है क्राइम, यानी कि जुर्म या कोई पाप करना, स्पेशली पाप करना, कोई गलत काम करना बहुत ही भयानक तरीके से, खराब तरीके से, तो उसे बोलते हैं परपीट्रेट, यानी कि पाप करना। टू कमिट अ क्राइम और do something wrong और एविल, यानी कि क्या करना, क्राइम करना या फिर कुछ गलत करना। इसके सिनोनिम्स हो गए सिन। सिन का भी मतलब होता है पाप। ओके, एंड कमिट सिन, ये ऐसे आप पूरा बोल सकते हो वर्ब के साथ। नेक्स्ट, सॉरी, इसके एक और सिनोनिम्स है ट्रांसग्रेस एंड गो रॉन्ग। अब go wrong and go wrong की बात की जाए तो गो रॉन्ग एक फ्रेजल वर्ब है। ओके, गो रॉन्ग यानी कि कोई चीज गलत रास्ते पे जाना या गलत करना। Okay, next hard liner. Hard liner की हिंदी मीनिंग होती है कट्टरवादी। अब कट्टरवादी किसे कहते हैं, कट्टरपंथी या कट्टरवादी हम किसे बोलते हैं? कट्टरवादी का मतलब ये हो गया कि आपकी कोई एक विचारधारा है, आपकी कोई एक सोच है किसी चीज को लेके, और लाख समझाने के बावजूद भी दूसरे आपको लाख समझा रहे हैं कि ये सही नहीं है, लेकिन फिर भी आप उसी पे टिके हुए हो एकदम स्ट्रिक्टनेस के साथ, तो वो क्या है, एक हार्ड लाइनर। आप एक हार्ड लाइनर हो, यानी कि आप क्या हो, एक कट्टरवादी हो, अपनी थिंकिंग नहीं चेंज कर रहे हो, चाहे वो चीज सही हो या गलत हो, तो उसे बोलते हैं कट्टरवादी। Okay, the people who support a strict, यानी कि ऐसा पर्सन जो हमेशा strict fix set of idea, एक ऐसे आइडिया को सेट करे जो कि स्ट्रिक्ट है, ओके, जो कि गलत है। स्पेशली कट्टरवादी उसे भी कहते हैं, मेनली नेगेटिव चीजों के लिए ज्यादा यूज करते हैं, यानी कि किसी नेगेटिव चीज के आप किसमें हो, पक्ष में हो, तो वो क्या है, हार्ड लाइनर हो आप। ओके, तो that are often extreme and who refuse to accept any change in them, यानी कि अपने विचारों को अप, अप, क्या करे, वो चेंज करने से मना कर दे, एक्सेप्ट करने से, सिंपल वही चीज़ है कि एक्सेप्ट उसको करके रखे और उसको बदले ना, तो वही क्या है, कट्टरवादी होता है। ओके, इसके सिनोनिम्स हार्ड कोर, मिलिटेंट। मिलिटेंट आपने कई बार सुना होगा, मिलिटेंट क्या होता है आप उसको जरूर बताना, उसकी एग्जैक्ट मीनिंग क्या होती है मिलिटेंट की, कमेंट बॉक्स में। ओके, ये आपका होमवर्क है। स्टॉन्च, अनकॉम्प्रोमाइजिंग एंड अनयील्डिंग, तो ये इसके सिनोनिम्स हो गए सारे। नेक्स्ट है सॉलिडेरिटी, सॉलिडेरिटी की हिंदी मीनिंग होती है एकजुटता। क्या होता है? एकजुटता, यानी कि सिंपल सा है, एकजुटता से ही आप समझ जाते होगे कि यूनिटी, एक साथ आना। क्या कहलाता है? सॉलिडेरिटी, एक साथ आना। तो the support of one group और पीपल फॉर अनदर, यानी कि स्पेशली किसी दूसरे के लिए आप क्या हो रहे हो, एक साथ आ रहे हो। जैसे कभी भी कोई प्रॉब्लम आ जाती है, अगर स्कूल्स में ही देखो क्या होता था कि टीचर ने एक बच्चे को डांट दिया और फालतू का डांट दिया तो सारे स्टूडेंट खड़े हो जाते थे कि आपने कैसे डांटा, तो आप क्या हो गए, एकजुट आ गए किसी और के लिए, तो वही है सॉलिडेरिटी, ठीक है। स्पेशली पॉलिटिकल पार्टीज में भी ऐसा होता है कि अगर किसी एक लीडर को प्रॉब्लम होती है तो सब के सब लीडर क्या होते हैं, कलेक्ट हो जाते हैं, तो वही है सॉलिडेरिटी, यानी कि एकजुट हो जाना। uh, इसके synonyms unity, oneness, union, harmony and unison, ये इसके सिनोनिम्स हैं। ओके, नेक्स्ट एथनिसिटी। एथनिसिटी की हिंदी मीनिंग होती है जातीयता। अब एथनिसिटी बहुत ही सिंपल, आपने सुना होगा कि एथनिक ड्रेसेस है। एथनिक ड्रेसेस मतलब क्या, जो हमारे कल्चर से रिलेटेड हो। हर एक कंट्री के अपनी एक एथनिक ड्रेस होती है, यानी कि कपड़े, जैसे हमारे एथनिक, हमारा कल्चर क्या है, लड़कों के लिए कुर्ता पैजामा होता था और लड़कियों के लिए सूट सलवार, तो ये हमारी क्या थी, एथनिक ड्रेस, यानी कि जो हमारा कल्चर शुरू से एक्सेप्ट करते आ रहा है, जो हमारी जाति है, वो चीज़ क्या है, एक एथनिसिटी है। ओके, द क्वालिटी और fact of belong to the population और ग्रुप और sub group made up of people who share a common culture, background और डिसेंट, यानी कि ये जातीयता, यानी कि खूब सारे लोग हैं और वो एक ही कल्चर से बिलोंग करते हैं, तो वो सब ये उन ग्रुप को हम क्या कह सकते हैं, हम कह सकते हैं कि एथनिसिटी है, या फिर हम कह सकते हैं कि ये हमारी जातीयता है, ठीक है। आप अगर फॉरेन जाते हो तो फॉरेन में कभी-कभी लोग आपसे आपके कल्चर को पूछते हैं, तो आप बताओगे कि हाँ हम, ये हमारी एथनिसिटी है, ये आ, हमारा ये पहनना, हमारा ये खाना पीना हमारी एथनिसिटी है, हमारी जातीयता है, यानी कि कल्चर है, शुरू से चलता आ रहा है। ओके, इसके synonyms indigenous, national, traditional and tribal. Next next है डेस्टिनीड। डेस्टिनी आपने सुना होगा, डेस्टिनी वर्ड, ओके, डेस्टिनी आपने सुना है कि कोई चीज जब नियत कर, नियत हुआ होता है तो उसे बोलते हैं डेस्टिनी। अच्छा ये बताओ किसने किसने सुना है डेस्टिनेशन वेडिंग? डेस्टिनेशन वेडिंग का मतलब क्या होता है? यही डेस्टिनेशन से ही ये वर्ड आया है डेस्टिनीड। ओके, डेस्टिनेशन वेडिंग का मतलब ये होता है कि कोई चीज़ आप अपनी वेडिंग क्या किए हो कि पहले से प्लान करके रखे हो बहुत ही अच्छे से कि हाँ फ्यूचर में आपको ऐसे ऐसे करना है, उसी को बोलते हैं डेस्टिनेशन वेडिंग। ठीक है, आपने कोई जगह डिसाइड की है, आपने अच्छी सी डेकोरेशन, आपने अपना एड्रेस डिसाइड किया, ये पूरा जो होल होता है ना उसे डेस्टिनेशन कहते हैं। डेस्टिनेशन का मतलब सिर्फ इतना नहीं होता है कि एक जगह से दूसरी जगह चले जाना, नहीं, डेस्टिनेशन का मतलब होता है कि फ्यूचर के लिए पूरा प्रिपेयर होना, यानी कि प्रिपेयर होना या फिर फ्यूचर प्लान करना आप कह सकते हो। ओके, तो कोई चीज़ नियत किया हो, तो डेस्टिनी भी वहीं से वर्ड आया है कि कोई चीज़ नियत किया हो, कोई चीज़ आपकी किस्मत में हो कि ये चीज़ फ्यूचर में होने वाला है, तो उसे बोलते हैं, यानी कि कोई चीज़ नेसेसरी जो हो उसे बोलते हैं डेस्टिनी। ओके, तो having a future that have been decided और plan at an earlier time, यानी कि पहले ही आप अपना फ्यूचर डिसाइड कर लिए हो या फ्यूचर में आपको क्या करना है आप डिसाइड कर चुके हो। ओके, जैसे आपने अभी आप जिस चीज़ की प्रिपरेशन कर रहे हो तो वो क्या है, वो आपके लिए एक डेस्टिनीड है। ओके, डेस्टिनीड प्रिपरेशन है, यानी कि आप, आपको पता है फ्यूचर में आपको ये करना है, आप इतना प्लान लेके चल रहे हो, तो वो क्या है, एक डेस्टिनी है, यानी कि नियत किया हुआ है पहले से ही, पहले से ही आपने तय करके रखा, पहले से किसी चीज़ को तय करके रखना क्या कहलाता है, डेस्टिनी। इसके सिनोनिम्स हो गए प्री डिटरमिन, डिटरमिन यानी कि जानना। ओके, तो पहले से जब किसी चीज को जान लेना। नेक्स्ट, सॉरी नेक्स्ट नहीं है, फेटेड, ये सिनोनिम्स बता रहे हैं, प्री डिटरमिन, फेटेड और प्री ऑर्डेन्ड एंड इनएविटेबल और ineluctable, ineluctable, ineluctable. Next dislodge, dislodge की हिंदी मीनिंग होती है हटाना, किसी भी चीज को रिमूव करना, अनवांटेड चीज, स्पेशली, स्पेशली कह सकते हो कि अगर कोई चीज अपने फिक्स पोजीशन पे है, उसे आपने क्या किया, हटा दिया, तो उसे कहते हैं डिसलॉग। नॉर्मली नहीं कि आपने ग्रुप से निकाल दिया, कुछ ऐसे कर दिया, कोई चीज अपने फिक्स पोजीशन पे है उसे क्या करना, हटा देना। ओके, तो to make somebody something move from its correct fix position, यानी कि किसी भी पर्सन को या कोई भी सामान है, कोई भी चीज है, उसे आप क्या करते हो, अपने एक फिक्स पोजीशन से हटा देते हो, तो उसे बोलते हैं डिसलॉग। डिलीट, रिमूव, रिपील और एलिनेट एंड एलिमिनेट, ये क्या कहलाता है, ये इसके सिनोनिम्स है, इसका मतलब हटा देना। ओके, नेक्स्ट एंड लास्ट आपका एक फ्रेजल वर्ब है ब्रेक फ्रेश ग्राउंड। ओके, अब ब्रेक फ्रेश ग्राउंड का मतलब ये नहीं कि जमीन तोड़ देना, नहीं, इसका मतलब होता है कि नई खोज करना, किसी भी चीज की नई खोज करना क्या कहलाता है, break fresh ground. Okay, break fresh ground, ये ईडियम एंड फ्रेजल वर्ब है। Do something innovative and to develop, यानी कि कोई चीज इनोवेटिव करना, नया करना या फिर कुछ डेवलप करना। तो ये सारे आज के वोकैब्स थे। डेली आप शाम में टेलीग्राम पे आया करो और वहाँ पे आपका डेली क्विज चलता है, ओके, जो आपका रिवीजन को और स्ट्रॉन्ग कर देगा। तो थैंक यू।